राजस्तार में इस साल के अंतु में होने वाले विधान सभा चुनाव से पहले बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच आरूप प्रतियारोग का दौर जारी है राजस्तार विधान सभा में नेता परतिपक्स राजजिंद राठोड करते हैं उनसे चर्चा राठोड साब शुनाव नजदीक है किस तरह से देखते हैं उमीदवारोगो लेकर किस तरह किस तयारी है बारतिय जनता पार्टी की सेना हर बूत पर तयार है पन्ना परमुक तक तयार है कॉंग्रेस का संक्तन अभी भी थेले में है डोटास राजी के संक्तनात्मक तयारी भी है और प्रिवर्तन यात्रा के अंदर जो अपूर समर्थन मिला वो भी है कॉंग्रेस की अब तक की सब पर खुद के जिन्होंने सरकार बचाई वो टीका टिपनी क्यों कर रहे हैं इस पर निश्चित तोर पर विचार होना चाहिए कि ऐसा तो नहीं कि मुख्यमंदर जी के साथ के सारे मंद्री अंद्री अंदर विद्रो किये बैठे हूँ जातिगत जो जन्गंड़ना की बात कर रही है सरकार अब क्या कहेंगे सरकार अचार सहीता से एक सप्ता पहले इस परकार का बात कहना कहां गई किती सरकार केंदर का विश्य है सरकार करने ही सकती पर एक सगूफा चलाना मुख्यमिंतर जी की आदत है 1931 के बाद जाती का जन्गन ना हुई नहीं 22 साल तक तो लगातार कॉंग्रेस केंदर में रही क्यों नहीं करवाई किसने मना किया था और अब क्या है तू है ये वोट बंग ढूटने की राजिती है इसमें कामियाभी नहीं मिलेगी सर बड़ा सवाल खड़ा होता है चूरू से बार-बार चच्चा की जाती है कि आप चुनाव कहां से लडेंगे जहां से मेरी पार्टी कहेगी जिस जगह भी बेजेगी वहीं चला जाओंगा और दम के लडेंगे यह थे हमारे साथ नेता प्रतिपाक्ष राजेंदर राठोड जिनका कहना है कि सरकार फिर से वापसे करेगे और वो चूरू से ही चुनाव लडेंगे केमरा परसन पुनिस्चोनी के साथ कोशल सर्मा सच बेजड़क चूरू